Rishi Kapoor आज हमारे बीच में नहीं रहे हैं। उनकी फिल्मों से वो जिंदा हैं, साथ ही उनकी बातें जो हर बार वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर किया करते थे, उनके tweets की काफ़ी चर्चा रहा करती थी। rishi kapoor का एक tweet था जिसमें उन्होंने अपने फ्यूनरल का जिक्र किया था और उन्होंने इस tweet में लिखा था कि मैं ये मान के चलता हूँ कि मुझे भी इस इंडस्ट्री से कोई कंधा देने नहीं आएगा। कब का है ये tweet, क्यों rishi kapoor ने ये tweet किया और क्या कारण है ऐसी बात बोलने का, ये मैं आपको बताऊंगी कब, क्यों और कैसे में। Rishi Kapoor social media platforms पर काफ़ी एक्टिव रहे हैं। अगर देखा जाए तो उनकी जो ये सेकेंड पारी थी, ये फिल्मों के साथ-साथ आम जिंदगी में भी काफ़ी पॉपुलर और हिट रही है। इन्होंने इस दौरान ना सिर्फ अपनी फिल्मों से, अपनी दमदार परफॉर्मेंस से हमको टच किया है, बल्कि अपने मुद्दों से भी लोगों को बहुत जागरूक किया है। और ऐसा ही एक tweet इनका आया था ईयर 2017 में। ये वो टाइम था जब बॉलीवुड ने एक बेहतरीन सितारे को खोया था, Vinod Khanna, बॉलीवुड के हैंडसम एक्टर Vinod Khanna साहब की जब डेथ हुई थी तो उनके फ्यूनरल को देखकर rishi kapoor को बहुत ज़्यादा दुख हुआ। उनका कहना था कि इंडस्ट्री के कोई भी यंग स्टार्स, इनफैक्ट उन्होंने कहा कि एक्टर्स जो अपने आप को स्टार्स कहते हैं, उनको इतनी सी भी फुर्सत नहीं कि वो इंडस्ट्री के किसी सीनियर एक्टर के आखिरी दर्शन में शामिल हो। rishi kapoor ने सभी एक्टर्स को स्लैम करते हुए ट्विटर पर लिखा कि मुझे बहुत ही शर्म आती है कि ऐसे एक्टर्स भी इस इंडस्ट्री का हिस्सा है। rishi kapoor ने अपने इस tweet में ये भी मेंशन किया था कि ये सभी एक्टर्स एक रात पहले प्रियंका चोपड़ा की पार्टी में मिले थे और वहां पर अपने आप को स्टार्स बता रहे थे, लेकिन आज जब इंडस्ट्री का एक इतना बड़ा सितारा चला गया है तो उसके फ्यूनरल में आने के लिए किसी को भी फुर्सत नहीं। rishi kapoor ने उन एक्टर्स को फेम के भूखे और चमचा बुलाते हुए कहा कि जिस तरह से Vinod Khanna साहब का फ्यूनरल गया है, आज से मैं भी यही मानकर चलता हूं कि मेरे मरने के बाद भी मेरे फ्यूनरल में कोई भी मुझे कंधा देने के लिए नहीं आएगा इस इंडस्ट्री से। rishi kapoor ने ये tweet बहुत ही गुस्से में लिखा था। उन्होंने कहा कि आज के एक्टर्स जो अपने आप को स्टार्स बुलाते हैं और जो Vinod Khanna के साथ काम भी कर चुके हैं, वो ही Vinod Khanna के फ्यूनरल में नहीं आए, ये देखकर मुझे बहुत दुख होता है। ये tweet उन्होंने लिखा तो Vinod Khanna साहब के साथ था, लेकिन तभी उन्होंने ये बात समझ ली थी कि उनके साथ भी ये इंडस्ट्री ऐसा कर सकती है। और देखा जाए तो हुआ भी यही। rishi kapoor साहब जब इस दुनिया को अलविदा कहकर दूसरी दुनिया चले गए, तब उनके फ्यूनरल में मात्र 20 से 25 लोग ही जा पाए। कोरोना लॉकडाउन के चलते ज़्यादा लोगों को उनके फ्यूनरल में जाने की परमिशन नहीं मिली और rishi kapoor के कहे हुए वो शब्द उनके लिए सच हो गए। वेल, बॉलीवुड की इंडस्ट्री के लिए ज़्यादातर कहा जाता है कि सब अपने से मतलब रखते हैं। कुछ ही लोग होते हैं जो ओवरऑल इंडस्ट्री में क्या गलत हो रहा है, कैसा होना चाहिए, इसकी परवाह करते हैं।
rishi kapoor उनमें से एक थे। उन्हें अपनी कलीग के फ्यूनरल को लेकर दुख हुआ, यही कारण था कि उन्होंने अपना ये गुस्सा ट्विटर पर शेयर किया था। और बड़े दुख की बात है कि उनका फ्यूनरल भी कुछ इसी तरह से हुआ। इंडस्ट्री से कोई भी लोग उनके फ्यूनरल में शामिल ही नहीं हो पाए। कब की और कैसे मैं अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Bollywood Thikana.